अस्सलाम वालेकुम and welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे आज के मैच के बारे में, जो था वर्ल्ड कप का मैच नंबर 40 और ये मैच था इंग्लैंड वर्सेस नीदरलैंड के बीच। तो भाई आज का जो मैच था ये दोनों टीम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच था। वो इसलिए इंपॉर्टेंट था कि जो भी टीम आज का मैच जीतती वो पॉइंट्स टेबल में ऊपर आ जाती और वो जो है चैंपियंस ट्रॉफी के लिए क्वालिफाई कर जाती। चैंपियंस ट्रॉफी जो है 2025 के अंदर होनी है पाकिस्तान के अंदर, तो उसके लिए जो है क्वालिफिकेशन प्रोसेस शुरू हो चुका है। जो भी टॉप सेवन टीम्स होंगी इस वर्ल्ड कप की वो जो है चैंपियंस ट्रॉफी के लिए क्वालिफाई करेंगी, क्योंकि सात टीमें तो क्वालिफाई करेंगी, होती आठ टीम है। पाकिस्तान होस्ट है तो वो ऑलरेडी क्वालिफाई किया हुआ है पहले से ही। तो भाई आज के मैच में हुआ ये है कि इंग्लैंड ने नीदरलैंड को आज का मैच 160 रन से हरा दिया है और चैंपियंस ट्रॉफी में उन्होंने अपनी जगह बना ली है तकरीबन तकरीबन, क्योंकि अभी उनका एक मैच और पड़ा है। अगर इंग्लैंड हारता भी है तो उनको जो है फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उनका रन रेट जो है इतना नहीं, कम नहीं है। तो भाई आपको मैं बताऊंगा आज की वीडियो में डिटेल्स। तो चलिए अब हम लोग अपनी शुरू करते हैं वीडियो। आज के मैच में कुछ हुआ ये है कि इंग्लैंड ने जो है टॉस जीत के पहले बैटिंग का फैसला किया और उनकी इंटेंट और उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी उससे यही लग रहा था उनको आज का मैच लाजमी जीतना है और उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट मैच था भी, क्योंकि अगर इंग्लैंड आज का मैच नहीं जीतता तो चैंपियंस ट्रॉफी 2025 से इंग्लैंड बाहर हो जाता। तो हमें देखने में यही आया कि भाई इन्होंने पहले ही ओवर से नीदरलैंड के बॉलर्स को अटैक किया, लेकिन हमने फिर ये देखा कि उनकी पहली विकेट जो है जल्दी गिर गई पचास रन से पहले। फिर उसके बाद उनकी जो सेकंड विकेट पार्टनरशिप लगी इंग्लैंड की, वो एक अच्छी पार्टनरशिप स्टैंड लगी जिसने इंग्लैंड की इनिंग्स को बिल्ड किया। वो थी 85 रन की पार्टनरशिप डेविड मलन और जो रूट के बीच में। लेकिन फिर हमें देखने में यही आया दोबारा से एज़ यूजुअल जो इंग्लैंड के साथ इस पूरे वर्ल्ड कप में हुआ है कि उनके शुरू के एक दो आउट होते हैं, उसके बाद उनकी पूरी टीम कोलैप्स कर जाती है। और फिर यही हुआ कि देखते ही देखते रूट आउट हो गए, बटलर आउट हो गए, ब्रूक्स आउट हो गए, उनकी टीम जो एकदम कोलैप्स कर गई। फिर उसके बाद हमने यही देखा कि 192 पे तो उनके छः आउट हो गए थे, लेकिन उनके मेन प्लेयर्स खड़े हुए थे अभी भी इंग्लैंड के बेन स्टोक्स और क्रिस वोक्स दोनों ही शानदार बैटिंग करते हैं। और फिर हमें यही देखने में आया आज के मैच में कि जिस तरीके से उन दोनों ने मिलकर दोबारा इंग्लैंड की इनिंग्स बिल्ड की है, दोनों ने एक शानदार पार्टनरशिप लगाई है, अटैकिंग क्रिकेट खेली है और बहुत ही अच्छा स्कोर कर दिया था दोनों ने मिलकर अपनी टीम के लिए। और दोनों की जो सेवन्थ विकेट पार्टनरशिप लगी थी ये आज के मैच में वो थी एक सौ उनतीस रन की। फिर हमने यही देखा कि क्रिस वोक्स जो हैं 51 रन बना के आउट हो जाते हैं। बेन स्टोक्स ने शानदार बैटिंग की, उन्होंने आज के मैच में सेंचुरी स्कोर की, उनकी वर्ल्ड कप की ये पहली सेंचुरी थी और ये इंग्लैंड के किसी भी प्लेयर की इस वर्ल्ड कप में पहली सेंचुरी थी। तो उन्होंने पूरे 50 ओवर के एंड पे इंग्लैंड ने आज जो नीदरलैंड को टारगेट दिया वो था 339 का और उनके 9 आउट हो गए थे। तो आज के मैच में इंग्लैंड ने जो बैटिंग की बहुत ही शानदार की और जीतने के लिए खेला आज। हम बात करते हैं नीदरलैंड की इनिंग्स की। जब नीदरलैंड की इनिंग शुरू हुई तो उनकी बॉडी लैंग्वेज और उनका इंटेंट यही बता रहा था कि वो मैच जीतने के लिए आए हैं। और हमने इस पूरे वर्ल्ड कप में उनकी बैटिंग देखी, उन लोगों ने बहुत ही शानदार बैटिंग की है। हर टी-, ऑलमोस्ट सारी टीमों के अगेंस्ट, जिसमें से उन्होंने इस टूर्नामेंट में दो मैचेस भी जीतने में कामयाब हुए। तो हमें यही लग रहा था क्या पता इंग्लैंड को टक्कर दे दे या इंग्लैंड को मार दे नीदरलैंड आज का मैच, क्योंकि नीदरलैंड के लिए भी आज का मैच इस वजह से ज़रूरी था कि अगर नीदरलैंड आज का मैच जीतता तो उसके भी चैंपियंस ट्रॉफी में क्वालिफिकेशन पक्की हो जाती और क्या पता वो सेमीफाइनल की में भी आ सकता था। लेकिन हमने फिर यही देखा कि इंग्लैंड ने शानदार अटैक किया, उन्होंने अर्ली विकेट्स निकाल दी नीदरलैंड की और उसके बाद हमें यही देखने में आया कि एक अच्छी पार्टनरशिप लगती है थर्ड विकेट पार्टनरशिप वेस्ली और साइब्रेंड के बीच, लेकिन वो भी इतनी बड़ी पार्टनरशिप नहीं होती, लेकिन दोनों मिलकर एक छोटी सी इनिंग नीदरलैंड की बिल्ड कर देते हैं, 55 रन की पार्टनरशिप लगाते हैं। फिर हमने यही देखा कि वेस्ली जो है रन आउट हो जाते हैं, जाहिर सी बात है छोटी टीम होती है, इसके बाद इतना एक्सपीरियंस नहीं होता और ऐसे ही वो अपनी विकेट देके चली जाती है। अगर वो खड़े रहते तो स्कोर कुछ और होता और फिर लेकिन वो जल्दबाजी में रन आउट होकर चले जाते हैं आज के मैच के अंदर। वेस्ली के आउट होने के बाद हमने ये देखा कि इंग्लैंड ने मुसलसल प्रेशर डाला नीदरलैंड के ऊपर और उनकी विकेट्स निकाली। एक पॉइंट पे ये हो गया था कि नीदरलैंड के 100 पे 5 आउट हो गए थे। फिर हमने ये देखा कि उनके कैप्टन एडवर्ड्स और निदा मंडरू की 6 विकेट पार्टनरशिप लगी 59 रन्स की, जिसने नीदरलैंड की इनिंग्स को दोबारा रिबिल्ड किया। लेकिन अनफॉर्चुनेटली एडवर्ड्स जो है आज के मैच में आउट हो जाते हैं और इसी तरीके से नीदरलैंड की 163 रन्स पे छठी विकेट गिर जाती है और एडवर्ड्स आज के मैच में 38 रन्स बनाने में ही कामयाब होते हैं। फिर उसके बाद हमने ये देखा कि नीदरलैंड की कोई भी पार्टनरशिप नहीं लग पाई और अचानक ही उनकी पूरी की पूरी बैटिंग लाइन कोलैप्स कर गई और 16 रन पे उनकी अगली 5 विकेटें गिर जाती हैं। जी हाँ, 163 पे उनकी पांचवी विक-, छठी विकेट गिरती है और उनके जो है 179 पे ऑल आउट हो जाते हैं आज के मैच में। तो भाई आज का मैच जो है इंग्लैंड 160 रन से जीत जाता है नीदरलैंड से और नीदरलैंड हार गया आज का मैच और इंग्लैंड जो है 7वें नंबर पर आ जाता है। पॉइंट्स टेबल पे नेट रन रेट भी इंग्लैंड का अच्छा हो जाता है और इंग्लैंड जो है सेमीफाइनल के लिए तो क्वालिफाई नहीं कर सकता, लेकिन चैंपियंस ट्रॉफी के लिए इंग्लैंड ने ऑलमोस्ट क्वालिफाई कर लिया है अब। तो भाई आज के जो थे man of the match Ben Stokes थे, जिन्होंने शानदार सेंचुरी मार के अपनी टीम को आज का मैच जितवाया और ये इंग्लैंड की दूसरी जीत थी इस वर्ल्ड कप के अंदर। तो भाई आज के मैच में एक और अचीवमेंट बेन स्टोक्स के लिए यही थी कि बेन स्टोक्स का जो इंटरनेशनल करियर है, उन्होंने आज की सेंचुरी के बाद अपने इंटरनेशनल करियर में 10,000 रन स्कोर कर लिए हैं तीनों फॉर्मेट के मिला के। तो भाई बेन स्टोक्स आपको मुबारक हो आज ये माइलस्टोन अचीव करने पे। तो अब तक की वीडियो में इतना ही था। अगर आप लोगों को मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो लाइक करें, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि इसी तरीके की न्यूज़ अपडेट्स रोज़ाना आपको मिलती रहें। शुक्रिया।